Hello guys, welcome to this amazing platform top 10 classes. मेरा नाम है सचिन, मैं आप लोगों को Biology का सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं। तो गाइज आज के Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं लैंगिक जनन। गाइज पिछले Lecture में हम लोग अलैंगिक जनन के बारे में भी जान लिए थे। आज जो हम लोगों का टॉपिक है वह है लैंगिक जनन। तो गाइज लैंगिक जनन होता क्या है? जीवों में वह जनन, जीवों में वह जनन जिसमें एक ही प्रजाति के दो भिन्न भिन्न लिंग वाले जीव निषेचन की क्रिया को पूर्ण करते हैं तो उसे हम लोग अलैंगिक लैंगिक जनन कहते हैं। जीवों में वह जनन जिसमें एक ही प्रजाति के दो भिन्न लिंग वाले जीव, एक ही प्रजाति के, दो प्रजाति के नहीं गाइस, ओनली वन, एक ही प्रजाति के जीव निषेचन की क्रिया करके नए जीव का निर्माण करते हैं तो उसे हम लोग लैंगिक जनन कहते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो गाइस आइए लिखते हैं लैंगिक जनन, लैंगिक जनन, लैंगिक जनन। जीवों में वह प्रजनन, जीवों में वह प्रजनन जिसमें एक ही प्रजाति के, जिसमें एक ही प्रजाति के, एक ही प्रजाति के दो भिन्न भिन्न, दो भिन्न, दो भिन्न भिन्न लिंग वाले, दो भिन्न भिन्न लिंग वाले जीव निषेचन की क्रिया करके, निषेचन की क्रिया करके भ्रूण का निर्माण करते हैं, भ्रूण का निर्माण करते हैं, तो उसे लैंगिक जनन कहते हैं, लैंगिक जनन कहते हैं। गाइस यह हो गया लैंगिक जनन के परिभाषा कि जीवों में वह जनन जिसमें एक ही प्रजाति के दो भिन्न भिन्न लिंग वाले जीव निषेचन की क्रिया करके भ्रूण का निर्माण करते हैं तो उसे हम लोग लैंगिक जनन कहते हैं। गाइस इसका एग्जाम्पल हो जाएगा मनुष्य। अब गाइस जैसे मनुष्य में, मनुष्य हमारा प्रजाति हो गया और इसमें दो भिन्न लिंग वाले जीव नर व मादा, नर का हो गया पुरुष और मादा का हो गया स्त्री, स्त्री। और यह हो गया भिन्न भिन्न लिंग वाले जीव, भिन्न भिन्न लिंग वाले, और यह हो गया एक ही प्रजाति, प्रजाति हो गई मनुष्य और भिन्न भिन्न लिंग वाले जीव हो गए पुरुष व स्त्री। वहां पर गाइस है जीवों में वह प्रजनन जिसमें एक ही प्रजाति की, एक ही प्रजाति हुआ, दो भिन्न भिन्न लिंग, दो भिन्न भिन्न लिंग हो गए, आपस में निषेचन की क्रिया करके भ्रूण का निर्माण करके जीव का निर्माण करते हैं तो उसे हम लोग लैंगिक जनन कहते हैं। तो गाइस यह हो गया लैंगिक जनन। अब हम लोग यह जानेंगे लैंगिक जनन में कुछ अवस्थाएं होती हैं, लैंगिक जनन के कुछ महत्वपूर्ण संबंधी बातें हैं, आइए हम लोग उसके बारे में जानते हैं। तो जो इसमें लैंगिक जनन में पहला महत्वपूर्ण बात है वह होता है जनक। लैंगिक जनन में जनक क्या होता है? जनक गाइस जनक क्या होता है? जिसके द्वारा शिशु का निर्माण होता है उसे हम लोग जनक कहते हैं। जिसके द्वारा शिशु का निर्माण होता है उसे हम लोग जनक कहते हैं। जैसे एक बच्चे के लिए उसके जनक माता पिता, एक छोटे पशु के बच्चे के लिए उसके जनक उसके बड़े पशु, इस प्रकार से होते हैं। तो गाइज आइए हम लोग जनक के बारे में लिखते हैं। जिसके द्वारा शिशु का निर्माण होता है, जिसके द्वारा शिशु का निर्माण होता है, जिसके द्वारा शिशु का निर्माण होता है, शिशु का निर्माण होता है तो उसे जनक कहते हैं, तो उसे जनक कहते हैं।
कहते हैं। गाइस इसका एग्जाम्पल किसी भी शिशु के लिए, किसी भी शिशु के लिए, किसी भी शिशु के लिए उसके माता पिता, पेरेंट्स, उसके माता पिता जनक कहलाते हैं, जनक कहलाते हैं। गाइस यह हो गया इसमें पहला जनक, जिसके द्वारा शिशु का निर्माण होता है उसे जनक कहते हैं। एग्जाम्पल जैसे किसी भी शिशु के लिए उसके माता पिता जनक कहलाते हैं। इसके पश्चात गाइस अब हम लोग जानेंगे जननांग क्या होता है। इसमें दूसरा आता है जननांग, जननांग। तो गाइस आइए इसके बारे में लिखते हैं। जननांग लैंगिक जनन में, लैंगिक जनन में जिसके द्वारा निषेचन की क्रिया पूर्ण होती है, निषेचन की क्रिया पूर्ण होती है, उसे जननांग कहते हैं, उसे जननांग कहते हैं, उसे जननांग कहते हैं। लैंगिक जनन में जिसके द्वारा निषेचन की क्रिया पूर्ण होती है उसे जननांग कहते हैं। गाइस इसका एग्जाम्पल जैसे मनुष्य में नर जननांग, नर जनन तंत्र व मादा जननांग, मादा जनन तंत्र, मादा जनन तंत्र होगा। ठीक इसी प्रकार गाइज पुष्पों में नर जननांग हो जाएगा, पुष्पों में नर जननांग पुंकेसर व मादा जननांग स्त्री केसर, मादा जननांग वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र। गाइस यह हो गया जनक और जननांग के बारे में। जननांग लैंगिक जनन में जिसके द्वारा निषेचन की क्रिया पूर्ण होती है उसे हम लोग जननांग कहते हैं। मनुष्य में नर जननांग नर जनन तंत्र, मादा में मादा जननांग मादा जनन तंत्र। इसके पश्चात पुष्पों में नर जननांग पुंकेसर व मादा जननांग वर्तिकाग्र होता है। तो गाइज आइए अब हम लोग इसे साफ करते हैं। अब इसके पश्चात इसके नेक्स्ट चरण को पढ़ते हैं। पहला होता है जनक, दूसरा जननांग, तीसरा निषेचन। इसका जो तीसरा भाग होता है वह होता है निषेचन। निषेचन गाइस जो तीसरा हो गया वह हो जाएगा निषेचन, फर्टिलाइजेशन, निषेचन। लैंगिक जनन में, लैंगिक जनन में जब नर जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न शुक्राणु, द्वारा उत्पन्न शुक्राणु वह मादा जनन तंत्र द्वारा उत्पन्न अंडाणु, उत्पन्न अंडाणु संलयन की क्रिया पूर्ण करते हैं। संलयन की क्रिया पूर्ण, संलयन की क्रिया पूर्ण करते हैं तो उसे निषेचन कहते हैं, तो उसे निषेचन कहते हैं। गाइस इसका एग्जाम्पल जैसे मेल रिप्रोडक्शन हो गया, मेल रिप्रोडक्शन, और फीमेल रिप्रोडक्शन हो जाएगा, फीमेल रिप्रोडक्शन। इसके द्वारा स्पर्म रिलीज होगा, इसके द्वारा ओवम रिलीज होगा, ओवम। ये दोनों फर्टिलाइज करेंगे। फर्टिलाइज करने के पश्चात ये निषेचन की क्रिया करेंगे। ये निषेचन की क्रिया करेंगे तो इसे हम लोग निषेचन कहेंगे। गाइज मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से स्पर्म गया, ओवम गया और फर्टिलाइज किया, फर्टिलाइज की क्रिया किया, यहाँ तक की क्रिया को केवल हम लोग फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। अब इसके पश्चात फर्टिलाइजेशन की क्रिया करके एक नए कोशिका का निर्माण करता है तो उसे हम लोग युग्मनज बोलेंगे, ना कि निषेचन। निषेचन की क्रिया केवल यहीं तक होती है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से स्पर्म रिलीज होगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से ओवम रिलीज होगा, ये दोनों फ्यूज करेंगे, ये दोनों केवल फ्यूज करेंगे, केवल फ्यूज तक की क्रिया को हम लोग निषेचन बोलेंगे। अब वे फ्यूज करके एक न्यू सेल का निर्माण कर देंगे तो उसे हम लोग युग्मनज कहेंगे, ना कि फर्टिलाइजेशन। गाइज अब इसका जो चौथा चरण है वह है युग्मनज, वह है युग्मनज। गाइज इसमें सब कुछ वही रहेगा, युग्मनज यहां तक सेम रहेगा। लैंगिक जनन में जब नर जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न शुक्राणु व मादा जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न अंडाणु संलयन की क्रिया पूर्ण करके, यहां से साफ करना पड़ेगा, संलयन की क्रिया पूर्ण करके एक नए कोशिका का निर्माण करते हैं, एक नए कोशिका का निर्माण करते हैं तो उसे युग्मनज कहते हैं, तो उसे युग्मनज, तो उसे युग्मनज कहते हैं, उसे युग्मनज कहते हैं। गाइज इसका एग्जाम्पल हो जाएगा मेल रिप्रोडक्टिव से, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम एक होगा और एक होगा female reproductive system, male reproductive और हो जाएगा फीमेल रिप्रोडक्टिव।
यहाँ से स्पर्म रिलीज हुआ, यहाँ से ओवम रिलीज हुआ, ये दोनों गए, फ्यूज हुए, फ्यूज होने के पश्चात फर्टिलाइजेशन किए, फिर यहाँ से फर्टिलाइजेशन के दौरान एक सेल का निर्माण हुआ जिसकी पोलरिटी 2n हुआ। तो इसे अब हम लोग बोलेंगे युग्मनज, युग्मनज। गाइज क्योंकि जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के द्वारा स्पर्म होगा इसकी पोलरिटी N होगी और इसकी पोलरिटी भी N होगी, ओवम होगा, ये दोनों जाएंगे तो यहाँ पे 2n करेंगे। फिर फर्टिलाइजेशन क्रिया के दौरान जो युग्मनज निर्माण होगा उसकी पोलरिटी 2n होगी। तो गाइज यह होगा युग्मनज। लैंगिक जनन में जब नर जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न शुक्राणु व मादा जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न अंडाणु निषेचन की क्रिया करके एक नए सेल का निर्माण करते हैं तो उसे हम लोग युग्मनज कहते हैं। युग्मनज जिसे इंग्लिश में हम लोग जाइगोट बोलते हैं, इसकी पोलरिटी 2n होती है। क्योंकि गाइस जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलीज स्पर्म होगा उसकी पोलरिटी N होगी, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलीज जो ओवम होगा उसकी भी पोलरिटी N होगी। तो ये दोनों फ्यूज करेंगे, 2n करके एक जाइगोट का निर्माण कर देंगे। इसे हम लोग गाइस युग्मनज की प्रक्रिया को कहते हैं। अब युग्मनज की क्रिया के पश्चात आता है और गाइस जो युग्मनज होता है इसमें यहाँ पर जो युग्मनज होता है यह समसूत्री अर्ध विभाजन के दौरान होता है। क्योंकि गाइस जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है यह होता है 22XX + XY और फीमेल में 22XX + XX। तो यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होगा जिसके दौरान यहाँ पर एक यन मतलब एक गुणित कोशिका जाएगी, यहाँ से एक गुणित कोशिका जाकर यहाँ पे द्विगुणन की क्रिया को करेगी जिसकी पोलरिटी 2n होगी। तो गाइस अब अगले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे अर्धसूत्री विभाजन। या तीसरा हो गया इसमें युग्मनज, तीसरा हो गया इसमें युग्मनज, नहीं चौथा है युग्मनज, ये युग्मनज चौथा है क्योंकि पहला जनक था, दूसरा जननांग था, तीसरा निषेचन था, चौथा युग्मनज है। अब पांचवा जो है, अब हम लोग पांचवें को पढ़ेंगे अर्धसूत्री विभाजन। अर्धसूत्री विभाजन।
गाइस अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है? जब निषेचन की क्रिया को पूर्ण करने वाले जो नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र होते हैं, इनमें पहले से ही इनमें होने वाले विभाजन को अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं। नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न जो ओवम और स्पर्म होगा, इसके विभाजन जो इसमें विभाजन होता है उसे हम लोग अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं। आइए हम लोग लिखते हैं, जब निषेचन में नहीं, वह विभाजन जिसमें युग्मक द्विगुणन से एक गुणित हो जाए, द्विगुणित से एक गुणित हो जाए, द्विगुणित से एक गुणित हो जाए तो उसे समसूत्री अर्ध विभाजन होगा। गाइस यहाँ पर समसूत्री अर्ध विभाजन, समसूत्री अर्ध विभाजन, तो उसे समसूत्री अर्ध विभाजन कहते हैं, समसूत्री अर्ध विभाजन कहते हैं, समसूत्री अर्ध विभाजन, समसूत्री अर्ध विभाजन कहते हैं। गाइस अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है? वह विभाजन जिसमें युग्मक द्विगुणित अवस्था से एक गुणित अवस्था में आ जाता है तो उसे हम लोग समसूत्री अर्ध विभाजन कहते हैं। गाइस आइए इसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे मेल में हो गया गुणसूत्रों की संख्या 22XX plus XY, female में हो जाएगा, 22XX plus XX। तो गाइज अब यहाँ पे समसूत्री अर्ध विभाजन, तो समसूत्री अर्ध विभाजन के दौरान यहाँ से मिलेगा हम लोगों को 11XX और यहाँ से भी जाएगा यार, नहीं गाइज ये जो 22 22XX होते हैं ये तो कॉमन होते हैं ना, तो यहाँ पर हो जाएगा 22XX, यहाँ पर हो जाएगा 22XX plus. अब निषेचन की क्रिया के दौरान समसूत्री अर्ध विभाजन, तो समसूत्री अर्ध विभाजन, तो यहाँ पर या तो समसूत्री अर्ध विभाजन में जैसे यहाँ पर या तो यक्स जाएगा या यक्स जाएगा, यहाँ पर भी जैसे एक्स जाएगा या वाई। अब ये जाकर निषेचन की क्रिया को पूर्ण करेंगे तो इससे हम लोग समसूत्री अर्ध विभाजन कहते हैं। क्योंकि गाइस देखिए यहाँ पर ये एक्स वाई एक्स वाई था, यहाँ पर निषेचन क्रिया में यक्स जाएगा, यहाँ से भी एक्स ही जाएगा।
तब ये जाकर निषेचन की क्रिया को उत्पन्न करेंगे, तो इसके दौरान उत्पन्न संतति मादा होगी। तो पूरा हो जाएगा 22XX plus XX। और अगर यहीं से X के बजाय यहाँ पर Y चला गया, X के बजाय यहाँ पर Y चला गया और यहाँ पर X ही रहेगा, तो इसके दौरान उत्पन्न संतति मेल होगा, 22XX plus XY। यहाँ पर हो जाएगा फीमेल, यहाँ पर हो जाएगा मेल। गाइस यह हो गया पूरी प्रक्रिया। पांचवा इसमें अर्धसूत्री विभाजन हो गया। अब हम लोग पढ़ेंगे इसमें भ्रूण की उत्पत्ति। कैसे गाइस भ्रूण की उत्पत्ति होती है, आइए अब इसका अंतिम चरण है। पहला तो इसमें हो जाएगा जनक, दूसरा जननांग, तीसरा निषेचन, चौथा युग्मनज, पांचवा समसूत्री अर्धविभाजन। अब छठवां इसमें भ्रूण की उत्पत्ति, छठवां इसमें भ्रूण की उत्पत्ति, छठवां भ्रूण की उत्पत्ति, भ्रूण की उत्पत्ति। गाइस पहले हम लोग पादप में पढ़ेंगे। भ्रूण की उत्पत्ति में पहला हो जाएगा पादप में, पादप में। तो गाइस पादप में जो भ्रूण की उत्पत्ति होगी, पादप में निषेचन के लिए पहले जो परागकोश से निर्मुक्त परागकण होगा, पालन ग्रेन होगा, और जब मादा वर्तिका पूर्ण रूप से परिपक्व हो जाता है तो उसके वर्तिकाग्र पर कुछ तरल पदार्थ जैसे शर्करा व जल का रिसाव होने लगता है। जब परागकण किसी माध्यम से उस वर्तिकाग्र पर जाएगा तो निषेचन की क्रिया को पूर्ण करेगा। निषेचन की क्रिया के दौरान जाइगोट का निर्माण होगा। यह जाइगोट धीरे धीरे भ्रूण का निर्माण कर देगा, फिर भ्रूण धीरे धीरे बीज का निर्माण कर देगा। जब हम लोग उस बीज की रोपाई करेंगे तो वह स्वयं एक नए पादप का निर्माण करेगा। गाइस आइए इसे हम लोग चित्र के माध्यम से समझते हैं। जैसे मान लीजिए यह हम लोग इसमें वर्तिका वर्तिकाग्र का चित्र बनाते हैं। गाइस जैसे मान लीजिए यह हो गया हमारा वर्तिकाग्र, यह हो गया वर्तिकाग्र और यह होगा वर्तिका, और यहाँ पर ऐसे रहेगा बीजांड, यहाँ पर सबसेल होगा। गाइस यह हो गया हम लोगों का बीजांड और यह हो जाएगा निभागी सिरा, निभाग जिसे हम लोग बोलते हैं, जिसे हम लोग निभाग बोलते हैं। और गाइस यहाँ पर हो जाएगा, इसे हम लोग निभाग बोलते हैं।
गाइस यह हो गया हम लोगों का निभाग और यह हो गया बीजांड, और यहाँ पे बीजांड द्वारी सिरा, बीजांड द्वारी सिरा हो जाएगा, बीजांड द्वारी सिरा। तो गाइज अब जैसे मान लीजिए यह जो वर्तिकाग्र है जब यह पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है तो यहाँ पर शर्करा व जल का रिसाव होने लगता है, जिससे यह थोड़ा सा चिपचिपा बन जाता है। यहाँ पर जो रिसाव होगा वह H2O plus शर्करा होगा, जल व शर्करा होगा। तो जब परागकोश से निर्मुक्त परागकण आएगा, यहाँ पर परागकण आया और जब जल को सोख कर उसका जो बाह्य परत होगा वो थोड़ा नम्र हो जाएगा। फिर इसके पश्चात यहाँ से जो इसका आंतरिक परत होगा इंटाइन, यह धीरे धीरे पालन ट्यूब का निर्माण कर देगा। फिर यह पालन ट्यूब यहाँ पर आएगा और निषेचन की क्रिया को पूर्ण करेगा। और जो बीजांड में जब यह निषेचन की क्रिया को पूर्ण करेगा तो जाइगोट भ्रूण का उत्पत्ति कर देगा, भ्रूण धीरे धीरे बीज में परिपक्व हो जाएगा। तो गाइस यह हो गया निषेचन की प्रक्रिया में। यहाँ पर वर्तिका पूर्ण रूप से परिपक्व हुआ तो पालन ग्रेन आया। यहाँ पर निषेचन, यहाँ पर जब पॉलन ग्रेन और इसके पॉलन ग्रेन पिस्टल इंटरेक्शन, परागकण और वर्तिका, परागकण वर्तिका इंटरेक्शन जब होगा, अर्थात इसका मतलब होता है जैसे यह जो वर्तिकाग्र है, यह जो जिस पुष्प का वर्तिकाग्र है उसी जाति के पुष्प का परागकण यहाँ पर आना चाहिए, अन्यथा पॉलन ट्यूब का निर्माण नहीं होगा। जब पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन होगा, परागकण वर्तिका इंटरेक्शन होगा, तब यहाँ से पॉलन ट्यूब का निर्माण होगा और पॉलन ट्यूब में टू मेल गैमेट जाकर यहाँ पर फ्यूज की क्रिया करेंगे। फ्यूज की क्रिया के पश्चात भ्रूण का निर्माण होगा, धीरे धीरे यह भ्रूण बीज का निर्माण कर देगा। तो गाइस पादप में यही ऐसे ही होता है। आइए हम लोग लिखते हैं पादप में जब परागकण वर्तिकाग्र पर जाता है और निषेचन के दौरान बीज का निर्माण करता है, बीज का निर्माण करता है, बीज का निर्माण करता है। अब गाइस यहाँ पर परागकण आया, वर्तिका पूर्ण रूप से विकसित था, यहाँ से जल व शर्करा का रिसाव होने लगा। परागकण इसको अपने अंदर अवशोषित किया, इसका बाह्य परत जो एक्जाइन होता है वह बहुत ही कठोर होता है तो वो फूल गया, आंतरिक परत इंटाइन पॉलन ट्यूब का निर्माण कर दिया। इसे हम लोग पराग नलिका बोलते हैं, इसे हम लोग पराग नलिका बोलते हैं। अब यह पॉलन ट्यूब का निर्माण हुआ। पॉलन ट्यूब यहाँ वर्तिका से पोषण पाते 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 अंडाशय के बीजाणु द्वारी सिरा तक चला गया। यहाँ पर जाने के पश्चात इसमें दो मेल गैमीट होते हैं। अब यहाँ पर पहुँचने के पश्चात जो पराग नलिका ऊपरी सिरा होता है यह फट जाता है, फट गया, यहाँ पर दो मेल गैमीट आ गए। अब ये दो मेल गैमीट जाकर पहले तो द्विध्रुवीय केंद्रक से जाकर त्रिसंलयन की क्रिया को पूर्ण करेंगे और इसके पश्चात जो दूसरा वाला मेल गैमीट होगा या अंडकोशिका से जाकर के भ्रूणपोष का निर्माण कर देगा। गाइज अब भ्रूणपोष और इसका निर्माण होने के पश्चात अब यहाँ पर बीज का निर्माण हो गया। तो दौरान बीज का निर्माण करते हैं। अब गाइज जैसे मान लीजिए इन सभी प्रक्रियाओं के दौरान यहाँ पर इन सभी प्रक्रियाओं के दौरान बीज का निर्माण हो गया, यह हो गया हमारा बीज। अब इस बीज को हम लोग रोपाई कर देते हैं। यह हमारी हो गई मृदा, हमारा हो गया मृदा। अब हम लोग इसकी यहाँ पे रोपाई कर देंगे। तो यहाँ से जो धीरे धीरे पहले स्टार्टिंग में जड़ निकलेगा और यहाँ से पत्ती निकलेगी ऐसे। फिर एक चरण में यहाँ पर जड़ थोड़ा बड़ा होगा। अब यह जो पत्ती है अब यह एक नए पादप का निर्माण करने लगेगा, धीरे धीरे ऊपर वाला भाग धीरे धीरे। फिर इसके पश्चात फिर जब कुछ कुछ दिन होगा तब जब यह बड़ा हो जाएगा तो यहाँ पर जो यहाँ पर बीज पत्र आ जाएंगे, जो बीज था जो उसे पोषण प्रदान कर रहा था अब वह ऊपर चला आएगा। ऊपर चले आने के पश्चात अब यह यहाँ पर नीचे जड़ बचेगा और धीरे धीरे यहाँ पर तब पत्तियाँ विकसित होंगी, धीरे धीरे यहाँ पर पत्तियाँ। फिर इसके पश्चात जब अंतिम आ जाएगा, अंतिम स्टेज इसका आ जाएगा, जब यह स्वतंत्र मतलब एक पूर्ण पादप का निर्माण कर लेगा तो जो यह बीज पत्र होंगे यह समाप्त हो जाएंगे। अब यह जो पादप रहेगा थोड़ा बड़ा हो जाएगा, यहाँ से कुछ इसके जड़ के भाग मोटे हो जाएंगे। फिर यहाँ से इस प्रकार प्राथमिक जड़, द्वितीयक जड़, इस प्रकार से इसके जड़ निकलेंगे, विभिन्न प्रकार के जड़ यहाँ पर। फिर इसके पश्चात अब यहाँ से जो है अब यह एक पूर्ण रूपेण पादप का निर्माण कर देगा। गाइस यह हो गया। अब हम लोग बीज की रोपाई किए या अपने समान उचित वातावरण पाने पर एक नए पादप का निर्माण कर दिया। धीरे धीरे इस पादप में भी निषेचन की क्रियाएं होंगी। निषेचन की क्रिया के दौरान इसमें भी भ्रूण का निर्माण होगा। भ्रूण की क्रिया के दौरान इसमें भी बीज का निर्माण होगा। बीज का निर्माण की जब हम लोग उसमें बुआई करेंगे। और गाइस बीज में ऐसा क्या होता है कि जिससे उसके जड़ें जल की तरफ ही जाती हैं और जो पत्तियां होती हैं ऊपर की तरफ जाती हैं। तो गाइज इसमें ऑक्सीन नामक हार्मोन्स पाया जाता है। जो बीज में होता है ऑक्सीन नामक हार्मोन्स, ऑक्सीन नामक हार्मोन्स।
ये ऑक्सिन नामक हार्मोन्स जो होता है ना, यह जो जड़ें होती हैं इनको जल की तरफ लेके जाता है और जो पत्तियां होती हैं इनको प्रकाश की तरफ लेके जाती हैं। जड़ जो है यह जल का संवहन करेंगी, पत्तियां प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान भोजन का निर्माण करेंगे। तो गाइज यही कारण होता है जो जड़ें जल की तरफ, पत्तियां प्रकाश की तरफ जाती हैं, ऑक्सिन नामक हार्मोन्स के कारण जाती हैं। गाइज हम लोग तो पढ़ लिए पादप में भ्रूण की उत्पत्ति, अब हम लोग पढ़ेंगे मानव में भ्रूण की उत्पत्ति कैसे होती है। तो गाइज अब हम लोगों का इसमें जो दूसरा टॉपिक है वह है मानव में भ्रूण की उत्पत्ति। मानव में भ्रूण की उत्पत्ति। गाइस जब हम लोग मानव में भ्रूण की उत्पत्ति पढ़ेंगे, बी मानव में, तो गाइस आइए हम लोग इसे चित्र के माध्यम से समझते हैं, क्योंकि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बनाना तो इम्पोर्टेंट है नहीं, क्योंकि उससे हमें स्पर्म ही लेना है। और वे स्पर्म फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कहाँ पर फ्यूज होगा, इसके पश्चात कहाँ पर इसमें भ्रूण का निर्माण होगा, इसके पश्चात सभी प्रकार की क्रियाओं को हम लोग पढ़ेंगे। तो इसके लिए आइए हम लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को बनाते हैं। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को बनाते हैं। गाइस यह हो गया हम लोगों का फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, यह हो गया हम लोगों का फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। गाइस यहाँ पे होते हैं हमारे झालर, अंगुली सदृश इनकी संरचनाएं होती हैं। फिर यहाँ पे हो गया हमारा अंडाशय, ओवरी, और गाइस यहाँ पर इस प्रकार की संरचनाएं होती हैं। गाइस यह हो गया। अब यहाँ से जैसे यहाँ से फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से स्पर्म गया, और ऐसा तो है नहीं ढेर सा एक ही स्पर्म जाएगा, हजारों करोड़ों स्पर्म जाएंगे और इसमें से निषेचन केवल एक का होना है, क्योंकि गाय जो स्पर्म जाएगा कुछ तो इधर जाएंगे, कुछ सीधे जाके इसकी दीवारों से मर जाएंगे, कुछ इधर जाएंगे, क्योंकि गाय जो इसका अंडाशय होता है या एक एक महीने पर, जैसे दोनों एक साथ नहीं कार्य करते हैं, जैसे एक महीने में ये कार्य किया तो एक महीने में ये कार्य करेगा, फिर एक महीने ये बंद रहेगा तब एक महीने ये कार्य करेगा। तो जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से उत्पन्न रिलीज स्पर्म होंगे, कुछ इधर जाएंगे मर जाएंगे। जैसे मान लीजिए ये वाला ये वाला स्टार्ट है, ओवम को रिलीज कर रहा है, तो यहाँ से गया है कुछ तो इधर जाकर मर जाएंगे, कुछ यहाँ इसकी दीवार से यहाँ से जाकर मर जाएंगे, कुछ यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर पहुँचने से पहले ही बीच में ही इनका ऊर्जा खत्म हो जाएगा, यहीं पर नष्ट हो जाएंगे। अब गाइस जो यहाँ से जो अंडाशय से ओवम रिलीज होगा, अंडाशय से जो ओवम रिलीज होगा और यहाँ से स्पर्म आया, स्पर्म मान लीजिए ऐसे है और अंडाशय और स्पर्म आकर यहाँ पर आकर फैलोपियन ट्यूब में आकर संलयन की क्रिया को किए। फैलोपियन ट्यूब में आए, संलयन की क्रिया को करने के पश्चात अब संलयन की क्रिया किए, फिर इसके पश्चात अब यहीं पर हो गया जाइगोट का निर्माण। अब यहीं पर हो गया जाइगोट का निर्माण। अब यह जाइगोट यहाँ से आया पुनः यूटरस गर्भाशय में और यहाँ गर्भाशय की दीवारों से यहीं पर चिपक गया। चिपकने के पश्चात धीरे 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 इसमें भ्रूण का निर्माण होगा। भ्रूण का निर्माण होने के पश्चात जो इसमें भ्रूण का निर्माण होगा वह भ्रूण का निर्माण का टाइम होगा 9 से 9.5 माह। 9.5 माह के दौरान इसमें प्रसव एवं दुग्ध स्रवण की अवस्था आएगी। प्रसव एवं दुग्ध स्रवण में जो प्रसव में बच्चा मादा के गर्भाशय से बाहर निकलता है। इसके पश्चात यहाँ पर आया अंतरोपण एवं सगर्भता की स्थिति को अपनाकर भ्रूण धीरे धीरे विकसित होगा। भ्रूण 9 से 9.5 माह तक विकसित होने के पश्चात एक पूर्ण रूप से परिपक्व शिशु का निर्माण कर देगा। प्रसव की क्रिया के दौरान माता के यूट्रस से जो शिशु होगा वह बाहर निकल आएगा। तो गाइस आइए हम लोग लिखते हैं मानव में मानव जनन तंत्र के द्वारा उत्पन्न शुक्राणु मादा के अंडाणु से फैलोपियन नलिका में निषेचन की क्रिया पूर्ण करते हैं। फैलोपियन नलिका में निषेचन की क्रिया को पूर्ण करते हैं। निषेचन की क्रिया को पूर्ण करते हैं, इसके पश्चात उत्पन्न भ्रूण गर्भाशय की दीवारों से चिपक जाता है। गर्भाशय की दीवारों से चिपक जाता है।
चिपक जाता है, जिसे सहगर्भता कहते हैं, सहगर्भता कहते हैं, सहगर्भता कहते हैं। फिर यह भ्रूण 9 से 9.5 माह तक एक शिशु का निर्माण कर देता है। तो गाइज यह हम लोग पढ़ लिए भ्रूण की उत्पत्ति। पहले हम लोग पादप में पढ़े, दूसरा मानव में पढ़े। इसके पश्चात गाइज लैंगिक जनन के बारे में आज हम लोग पढ़े। लैंगिक जनन के चरण जनक जननांग, जनक जननांग, निषेचन, युग्मनज, समसूत्री अर्ध विभाजन और भ्रूण के उत्पत्ति भी पादप में और मनुष्य में, इन सब के बारे में पढ़ लिए। तो गाइज बस आज का वीडियो यहीं तक। I hope अगर आप सभी को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और आप लोगों को जो डाउट है आप लोग डाउट अपना कमेंट करके बताइए, हम लोग उसे आउट करेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।